दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं textile group company Trident limited के बारे में। कंटिन्यूसली शेयर्स के अंदर हमें गिरावट देखने को मिल रही है। लगातार पिछले एक साल से शेयर कंटिन्यूसली डिक्लाइन हो रहा है और आज के दिन जो न्यूज़ निकल कर आ रही है वो भी कहीं ना कहीं नेगेटिव है। लेकिन एक चीज आपको समझनी होगी कि सिर्फ trident ही नहीं बल्कि पूरे ओवरऑल टेक्सटाइल सेक्टर के ऊपर यहां पर अभी प्रेशर काफी ज्यादा देखने को मिल रहा है। तो यदि आपने trident के अंदर खरीदारी कर रखी है तो क्या स्ट्रेटेजी आपको लेकर चलना है, और अगर आप फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हैं तो क्या यह सही समय है इस शेयर्स के अंदर खरीदारी करने का। सबसे पहले आज के दिन के ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो वही कंसोलिडेशन का फेस तीस रुपए से लेकर पैंतीस रुपए के बीच में शेयर अभी भी कंटिन्यूसली हमें कंसोलिडेट करते हुए देखने को मिल रहा है, यानी कि यहां पर कुछ नया नहीं है। तो बात करें कि नया कहां पर है, उसके पहले यहां पर देखना होगा पिछले एक साल के अंदर शेयर लगभग 45% से ज्यादा डिक्लाइन हो चुका है, यानी कि जो भी इन्वेस्टर साठ रुपए से लेकर सत्तर रुपए के बीच इन्वेस्टमेंट करके बैठे हैं वो बुरी तरीके से इस शेयर के अंदर फंस चुके हैं और अपनी कैपिटल को यहां पर फंसा चुके हैं। तो बात करें कि आने वाला एक साल trident limited के शेयर होल्डर्स के लिए कैसा होने वाला है, क्योंकि उसी के बेसिस पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करना चाहेंगे तो उसके लिए हमें trident limited के बिजनेस को समझना होगा। लेकिन trident limited के बिजनेस को समझने के पहले trident limited को लेकर और बाकी टेक्सटाइल कंपनियों को लेकर एक न्यूज निकल कर आ रही है, जिसमें home textile export set to fall 16 to 18% in financial year 2023, यानी कि 2022 में तो जो गिरावट हमें देखने को मिली वो तो एक ट्रेलर था। 2023 में अगेन हमें 16% से लेकर 18% की गिरावट देखने को मिलने वाली है, ऐसा रिपोर्ट का कहना है। अब बात करें इस गिरावट के पीछे की वजह क्या है, तो home textile exports from India are expected to fall 16 to 18% year on year basis in financial year 2023 with a slow down in demand, यानी कि डिमांड जो ग्लोबल मार्केट के अंदर है टेक्सटाइल की वो बहुत ज़्यादा स्लो हो चुकी है, जिसके चलते जो इंडिया का टेक्सटाइल एक्सपोर्ट किया जाता था उसमें इतनी डिमांड देखने को नहीं मिल रही है, तो कंपनियां इतना टेक्सटाइल बनाएगी ही क्यों, और उससे कंपनियों के रेवेन्यू पर काफ़ी बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा। और अगर स्पेशली बात करें तो from the US and Europe and increase in material and logistic cost according to a report of CareEdge rating. तो ये जो रिपोर्ट है सबसे पहले समझना होगा कि किसकी तरफ से पब्लिश करी गई है, केयरएज रेटिंग की तरफ से, और उसमें दो रीजन बताए गए हैं। सबसे पहला रीजन है ग्लोबल स्लो डाउन और सेकेंड रीजन है कि जो रॉ मटेरियल के प्राइसेस हैं, जो लॉजिस्टिक के प्राइसेस हैं, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह सप्लाई को पहुंचाने के लिए, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह टेक्सटाइल को एक्सपोर्ट करने के लिए जो चार्जेस लगते हैं वो चार्जेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं, जिसके चलते ये गिरावट एक्सपेक्ट करी जा रही है। अब बात करें trident लिमिटेड के आज के दिन वॉल्यूम बेस्ड काम के बारे में, तो आज के दिन वॉल्यूम बेस्ड काम तो यहाँ पर ठीक ठाक ही देखने को मिल रहा है। लेकिन इस रिपोर्ट के आने के बाद में trident लिमिटेड के ऊपर खतरा इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि अगर आप trident लिमिटेड का रेवेन्यू स्प्लिट देखेंगे, यानी कि कंपनी को कहां से कितना रेवेन्यू मिलता है, तो अगर वो आप देखेंगे तो इंडिया से 32% का रेवेन्यू कंपनी को जनरेट होता है और यूएसए से 44% का रेवेन्यू जनरेट होता है और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड 24% का रेवेन्यू कंपनी को जनरेट होता है। यानी कि अभी जैसा कि मैंने आपको जो केयर एज रेटिंग की जो रिपोर्ट बताई उसमें बताया यूएस और यूके में ग्लोबली स्लो डाउन हमें देखने को मिल रहा है, जो डिमांड है उसमें स्लो डाउन देखने को मिल रहा है, जिससे यहाँ पर जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट किया जाता था उसमें गिरावट आ रही है। गिरावट भी लगभग 18% की देखने को मिल रही है। और अगर ये गिरावट आती है तो trident लिमिटेड की भी जो रेवेन्यू है, trident लिमिटेड की भी जो सेल्स है वो डिक्लाइन होगी, क्योंकि trident लिमिटेड भी अल्टीमेटली डिपेंडेंट किस पे है, यूएसए और साथ ही साथ यूके के ऊपर। तो अल्टीमेटली अगर आप देखेंगे तो trident के अंदर अभी भी हमें और ज़्यादा गिरावट देखने को मिल सकती है, ऐसा रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग यहां पर माना जा रहा है। आगे अगर हम trident लिमिटेड के क्वार्टर थ्री के नंबर्स देखें तो नंबर्स तो काफ़ी अच्छे थे। trident लिमिटेड जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 16,333 करोड़ रुपए का है, कंपनी के ऊपर 1180 करोड़ रुपए का डेप्ट है। लेकिन इस कंपनी की खास बात यह है कि इस कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशो 0.5% से भी कम का है, यानी कि एक रिस्क फ्री स्टॉक से प्रमोटर्स होल्डिंग 72% की है। नो डाउट यहां पर भी कोई भी दिक्कत नहीं है। और साथ ही साथ यहां पर अगर आप फ्री कैश फ्लो देखेंगे तो 551, 551 करोड़ रुपए के कंपनी के पास में फ्री कैश फ्लो है, 3300 करोड़ रुपए के कंपनी के पास में रिजर्व है, 6000 करोड़ रुपए की कंपनी के पास में असेट्स है। तो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री ही आपको देखने को मिल रही है। नेट प्रॉफिट की बात करें 492 करोड़ रुपए के नेट प्रॉफिट में भी कंपनी देखने को मिल रही है। और साथ ही साथ आरओसी और आरओई भी कंपनी का लगभग 20% से ज़्यादा का है। यानी कि अगर बात करें इस कंपनी के अंदर अगर आपने लॉन्ग टर्म पर्पज से इन्वेस्टमेंट किया आने वाले 10 सालों के लिए, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हर एक ग्लोबल स्लो डाउन के बाद में, डिमांड स्लो डाउन के बाद में अगेन रिकवरी मोड आएगी तो वहां पर आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलेगा। लेकिन आपका नज़रिया, आपका व्यू trident के अंदर खरीदारी करने का या ऑलरेडी खरीदारी कर रखी है तो उसे होल्ड करने का सिर्फ 6 महीने का है, 1 साल का है, तो वहां पर दिक्कतें हो सकती है। वहां पर trident लिमिटेड अंडर प्रेशर रह सकता है और यहां पर हमें कोई बड़े नंबर्स देखने को नहीं मिल सकते हैं, ऐसा मानना है। अदरवाइज फाइनेंशियल नंबर्स कंपनी के नो डाउट काफ़ी अच्छे हैं।
छह सौ करोड़ रुपए की कंपनी ने रिसेंटली काफ़ी अच्छी सेल्स डिक्लेयर करी है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो 492 करोड़ रुपीस के प्रॉफिट में भी कंपनी हमें देखने को मिल रही है। और कल का दिन trident के शेयर होल्डर्स के लिए बहुत खास होने वाला है। कल है टेंथ फरवरी और टेंथ फरवरी के दिन हमें जनवरी मंथ्स के जो प्रोडक्शंस के नंबर है trident के, वो रिलीज होते हुए देखने को मिलेंगे। ये देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा कि क्वार्टर थ्री की सक्सेस के बाद में क्वार्टर फोर का फर्स्ट मंथ यानी कि जनवरी मंथ trident limited के लिए कैसा रहता है, क्योंकि यहाँ पर प्रोडक्शंस की डिमांड कैसी रहती है, क्या company year on year basis पर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर, मंथ ऑन मंथ बेसिस पर अपने प्रोडक्शन में इंप्रूवमेंट कर पाती है या फिर नहीं कर पाती है। तो अगर अभी के टाइम पर आपने trident के अंदर खरीदारी कर रखी है तो यहाँ पर आप तीस रुपए के स्टॉप लॉस को ध्यान में रखिए, अपने पोजीशंस को होल्ड करके चलिए, कल के प्रोडक्शंस के नंबर्स को देखिए। और अगर आप काफ़ी अच्छे प्रॉफिट में बैठे हैं और अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स हैं तो यहाँ पर आप प्रॉफिट बुक करके किसी और शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं जहां पर वॉलेटिलिटी अच्छी है और जो एक स्विंग ट्रेड के रूप में काम कर रहा है। लाइक आईआरसीटीसी ने आज के दिन अपने रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं, वहां पर भी आप खरीदारी करने का मन बना सकते हैं, हालांकि वो भी एक स्लो मूविंग शेयर है। अगर आपको काफ़ी अप एंड डाउन्स पसंद है तो आप दूसरी कंपनियों लाइक बजाज ग्रुप की कंपनियों के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। एशियन पेंट्स हो गया, बाकी पेंट सेक्टर कंपनियां बर्जर पेंट्स हो गया, उनके अंदर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। आईटी सेक्टर की कंपनियों के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं, वहां पर खरीदारी कर सकते हैं। लेकिन टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर ही अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो अभी ओवरऑल टेक्सटाइल सेक्टर आने वाले एक साल थोड़ा सा अंडर प्रेशर ही रहने वाला है, ऐसा हमें इस रिपोर्ट के माध्यम से देखने को मिल रहा है। तो उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। टाइम टू टाइम हम आपको अपडेट कर रहे हैं कि आपको अपनी पोजीशंस को होल्ड करना है या नहीं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड। जय हिंद, जय भारत।